अस्सलाम वालेकुम students, my name is Hafiza zafar. Welcome to my YouTube channel view short lecture by Hafiza zafar. तो कैसे सब students, उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। तो जैसा कि students आपको पता है physics 101 के मैंने काफ़ी हद तक लेक्चर सारे आपको कवर करवा दिए हैं और होप्स हो कि आपको उनकी समझ भी आ रही होगी। ठीक है, तो आज मैं आपके साथ physics 101 का lesson no 11, mean to से lecture no 11 rotational kinematics, इसके बारे में आपको बताऊंगी। ठीक है, इसमें बहुत ज़्यादा क्विज़ है, एक तो डेफिनेशन है और दो जो हैं शॉर्ट क्वेश्चन है फाइंड करने वाले। ठीक है, तो आपने लेक्चर को अच्छे से वॉच करना है स्टार्ट से लेके एंड तक। और जो बाकी लेक्चर रह गए हैं 11 टू 16 तक है, मे बी 15 तक है, और इंशाल्लाह मेरी जल्दी कोशिश है कि वो मैं रोज़ाना का डेली बेस पे एक या दो लेक्चर अपलोड कर दिया करूँ physics का। ठीक हो गया। और जो इंग्लिश 301 है उसके भी कवर हो चुके हैं 22 लेक्चर अल्हम्दुलिल्लाह। अगर तो आप students मेरे चैनल पर न्यू हैं तो जल्दी से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ में बेल आइकन पे जो ऑल का ऑप्शन होता है उसे क्लिक कर दें ऑल पर। ठीक है, ऑल पे का मतलब क्या होता है कि अगर आप ऑल पे क्लिक करेंगे तो तमाम नोटिफिकेशन आपको मिल जाया करेगी। मतलब कोई भी लेक्चर किसी भी सब्जेक्ट का मैं अपलोड करूँगी बना के, वीडियो अगर बनाऊँगी अपलोड करूँगी तो उसका नोटिफिकेशन आपको जल्दी मिल जाया करेगा, मीट से उसी टाइम। ठीक है, और वीडियो को लाइक शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। चलो टाइम वेस्ट किए बगैर हम अपना जो है lesson no 11 देख लेते हैं, rotational kinematics. इसमें भी कुछ पॉइंट्स पड़े बने हुए हैं। अच्छा 1 2 3, अच्छा वो तो है, लेकिन हम फर्स्ट वाला पॉइंट देख लेते हैं। Any rotation is specified by giving two pieces of information. मैं अगेन आपको कह दूं कि अगर आपने लेक्चर को समझना है, वॉच करना है, तो काइंडली आप ज़्यादा ना लेक्चर पे ही फोकस करना। पता क्या होता है, students लेक्चर सुन रहे होते हैं लेकिन उनका फोकस कहीं और ही होता है, सो उनको समझ नहीं आती, तो फिर वो कहते हैं मैम हमें लेक्चर की समझ नहीं आई। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मुझे कमेंट बॉक्स में हमेशा अच्छे ही कमेंट आते हैं। और बाकी जो सब्जेक्ट है उनके भी मैं इंशाल्लाह फाइनल के बाद, सॉरी मिड के बाद लेक्चर अपलोड करूँगी बना के, बिकॉज मिड तो हो जाना है। तो काइंडली आप ना ज़रा लेक्चर को वॉच करें, be attention. Any rotation is specified by giving two pieces of information. कोई भी रोटेशन है वो स्पेसिफाइड है किसके ज़रिए, by giving two pieces of information. दो तरह की मालूमात है उसके ज़रिए। ठीक है, टू पीसेस ऑफ इंफॉर्मेशन। अब वो टू पीसेस ऑफ इंफॉर्मेशन कौन कौन सी हैं वो आपको मैं बता देती हूँ। ये ए और बी पॉइंट आपको नज़र आ रहा है, ठीक है, ये जो ए और बी पॉइंट है यही इसकी टू पीसेस ऑफ इंफॉर्मेशन है जिसके ज़रिए हम क्या करते हैं, एनी रोटेशन को स्पेसिफाई करते हैं या स्पेसिफाई होती है कोई भी रोटेशन।
The point about which the rotation occur, वो वाला पॉइंट जिस पे क्या होता है कि रोटेशन अकर होती है, वाक़ होती है, ठीक है, जिस पे जो रोटेशन बनाई गई होती है, that is the origin. Origin mean उसका जो सेंटर होता है, ठीक है। सेकंड वाला है the angle of rotation is denoted by theta in the diagram. ये जो आपको ज़ीरो का ऑप्शन शो हो रहा है, ऊपर जो लाइन लगी हुई इसका मतलब होता है रेडियन, ठीक है। ये मज़ीद आप जब सेकंड पॉइंट पढ़ेंगे इसका कंसेप्ट आपको क्लियर हो जाएगा। The angle of rotation, जो रोटेशन होता है एंगल का, वो कैसे शो किया जाता है, किसके ज़रिए डिनोट किया जाता है? डिनोटेड का मतलब होता है ज़ाहिर करना, ठीक है। बाय इस बाय थीटा मतलब इस एंगल से, रेडियन से इन द डायग्राम। जैसे ये डायग्राम को मैं पहले आपको दिखा देती हूँ, आपका सारा कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा। ये आपका डायग्राम शो हो रही है, ये गोल सा सर्कल बना हुआ है आपके सामने, ठीक है। इसका जो सेंटर है, देखिए जहाँ पे ओ ओ लिखा हुआ है, ये ओ क्या है, कोई ऑब्जेक्ट है, कोई बॉडी पड़ी हुई है सेंटर में, सर्कल के सेंटर में, ये कोई बॉडी है, ऑब्जेक्ट, ठीक है। अब यहाँ पे ये वाई एक्स, ये क्या चीज़ है? अब ये जो बॉडी पड़ी हुई है, कोई भी ऑब्जेक्ट पड़ा हुआ है इसके सेंटर में, कौन से एक्सिस पर पड़ा हुआ है? एक्स एंड वाई एक्सिस पर। क्लियर हो गया। उस उसके बाद ये आर एस और ये जो रेडियन बना हुआ है, इसका क्या मतलब है, ठीक है। आर जो है यहाँ पे इसका रेडियस है, एस जो है इनका क्या है, एंगुलर डिस्प्लेसमेंट है, और ये जो आपको ज़ीरो और इसके ऊपर लाइन शो हो रही है इसको रेडियन बोलते हैं, ठीक है। अब अब देखें यहाँ से जो बात आपको क्लियर करने वाली। अच्छा, अभी तक मैंने आपको क्या बताया कि ये कोई सर्कल है, सर्कल के सेंटर में ये कोई ऑब्जेक्ट पड़ा हुआ है जिसको ओ से ज़ाहिर किया गया, ठीक है, यहाँ तक क्लियर। उसके बाद टू मतलब एक्स और ये जो ऑब्जेक्ट है किसके बेसिस पर है, मतलब एक्स और वाई एक्सिस पर की बेस पे पड़ा हुआ है ऑब्जेक्ट, ठीक है। उसके बाद यहाँ से एक आपको एरो शो हो रहा होगा जिसमें आर और रेडियन जो है लगाए हुए हैं। अब यहाँ एक्स से लेकर वाई तक डॉट्स भी आपको शो हो रहे होंगे, मतलब इसका मतलब क्या है कि एक्स से लेके वाई तक जितना भी डिस्प्लेसमेंट है वो हमारे पास आर है, मतलब जितना भी उसका रेडियस है वो आर है, ठीक है। चाहे वाई से एक्स तक या एक्स से वाई तक, वो क्या है, रेडियस है उसका आर है, डिस्टेंस है और वो सेम है, वाई से चाहे एक्स तक है चाहे एक्स से वाई तक है। क्लियर हो गया। यहाँ पे जो जो उन्होंने वैल्यूज रखी हुई थी, मतलब जो जो आर एस, ठीक है, इन सबको मैंने बता दिया कि ये चीज़ क्या थी। अब नेक्स्ट देखेंगे, हमें समझ आ जाएगी। अच्छा, अब सेकंड वाले पॉइंट को देख लेते हैं जल्दी से।
The arc length is equal to radius multiply angular displacement. या ये जो लिखा हुआ है ना और, या इसको ये जो पूरी मैंने लाइन आपको पढ़ के सुनाई है, the arc length is equal to radius multiply angular displacement, इसको हम इस तरह से भी लिख सकते हैं, S is equal to R radian, ठीक है। मतलब कि देखिए, सॉरी रेडियस और एंगुलर डिस्प्लेसमेंट, यहाँ पे जो है आर्क लेंथ शो ये सारे साइन कर रही हैं। मीन टू से क्या देखिए, the arc length is equal to radius multiply angular displacement. Here radian is measured in here in radian, मतलब कि ये देखिए ना, ये जो साइन है वो शो करता है किसको, किसमें मेजर किया जाता है इस साइन को, रेडियन में। Here radian is measured in radian, मतलब इसको रेडियन ही बोलेंगे, ठीक है। इसको जो बोला जाता है ना इसको रेडियन ही बोला जाएगा। The maximum value of radian is two pi radian, जो इसकी वैल्यू होती है इस सिंबल की वो क्या होती है, टू पाई रेडियन होती है, which correspond to three degree और वन फुल रेवोल्यूशन, जो कि कोरस्पॉन्ड करता है थ्री डिग्री, मतलब थ्री डिग्री के एंगल से कोरस्पॉन्ड करता है ये, और वन फुल रेवोल्यूशन और अपना ये मुकम्मल चक्कर कंप्लीट करता है थ्री डिग्री के एंगल से, ठीक है। From this it follow that one radian is equal to five seven point three degree और one radian is equal to zero point one fifty nine revolution. अब वो कह रहे हैं कि अगर हम इसको फॉलो करें वन रेडियन के मुताबिक अगर देखा जाए, अगर हम रेडियन के मुताबिक, अगर वैसे तो ओवरऑल अगर हमने देखा था कि जो रेडियन की वैल्यू है वो टू पाई रेडियन होती है, मतलब ये जो साइन है इसकी value two pi radian radian होती है। अगर हम देखा जाए, देखें कि अगर कोई भी ऑब्जेक्ट है वो अपना एक मुकम्मल चक्कर मतलब फुल रेवोल्यूशन जो है थ्री सिक्सटी डिग्री के एंगल से करता है, तो तब क्या वैल्यूज होगी वन रेडियन की, तो one radian equal to five seven point three degree और one radian is equal to zero point one five nine revolution, इसके इक्वल होगी। ये आपने वैल्यू याद रखनी है। अगर कोई भी ऑब्जेक्ट जो है अपने थ्री सिक्सटी डिग्री के एंगल के ज़रिए अपना मुकम्मल एक चक्कर कंप्लीट करता है, ठीक है, ये चीज़ है। If radian is equal to pi then S is equal to two pi R. अब या ये कैसे आया टू पाई आर, देखें यहाँ पे वो कह रहे हैं अगर ये वाला जो साइन है, ये जो रेडियन का साइन है, अगर वो इक्वल्स टू हो टू पाई के, ठीक है, then S is equal to pi R कैसे होगा। यहाँ पे टू जो है वैसे का वैसे आ गया, पाई भी सेम, और ये आर कहाँ से आया, देखें ये ऊपर जो आपको शो हो रहा है डायग्राम में, मतलब थीटा जो इज इक्वल टू आर, इस वजह से टू पाई आर उन्होंने लगा दिए, मतलब रेडियस के इक्वल। अभी तक जो मैंने आपको फर्स्ट वाले टॉपिक में बताया है टू पीसेस ऑफ इंफॉर्मेशन, ठीक है, देन उसके बाद आपने इसका फार्मूला याद रखना है, arc length is equal to radius multiply angular, मतलब S is equal to R theta या आर रेडियन, ठीक है। और उसके बाद रेडियन की वैल्यू क्या होती है, ठीक है, और उसके बाद हाँ जी बस ये इसमें चीज़ें करने वाली हैं, ठीक है। Suppose that there is a particular located at the tip of the radius vector, वो कह रहे हैं कि फ़र्ज करें there is a particular located at the tip of the radius vector, कि कुछ पार्टिकल्स हैं, ठीक है, वो लोकेट कर रही हैं रेडियस वेक्टर के टिप पर, ठीक है। Now we wish to describe the rotational kinematics of this particle. अब हमारी विश ये है कि हम इसको डिस्क्राइब करें, बयान करें किसके ज़रिए, rotational kinematics के पार्टिकल्स के ज़रिए, ठीक है। That is आई, इसका मतलब होता है डैट इज़ मतलब कि इस पूरी लाइन का मतलब क्या है कि डिस्क्राइब इट्स मोशन, इसकी मोशन को डिस्क्राइब करें as go around the circle, और इसके सर्कल के अराउंड जो भी मोशन हुई है उसको भी, ठीक है। सो इसलिए सपोज डैट फ़र्ज करें the particle move from angle theta one to theta two. अगर आप वो कह रहे हैं कि अगर फ़र्ज करें अगर कुछ पार्टिकल मूव कर रहे हैं वन टू टू तक, ठीक है, तो in time T two minus T one, then the average angular speed omega is defined. तो इसकी जो एंगुलर स्पीड होगी ओमेगा, उसको इस तरह से डिफाइन करेंगे, इस तरह से उसका फार्मूला होगा, omega is equal to theta two minus theta one. Mean से इसको रेडियन ही बोले, radian two minus radian one is divided by two T two minus T T one time one, ठीक है, इज इक्वल टू आगे वो उसमें डेल का ऑप्शन आ गया, changing del radian divided by del t time. Suppose that we look at omega over a very short time, then omega is equal to limit del t. अगर वो कह रहे हैं कि फ़र्ज़ करें आपके पास ओमेगा के लिए वो शॉर्ट टाइम है, ठीक है, तो उसके लिए ये वाला फार्मूला होगा जो क्या कहलाएगा, इसका होता है instantaneous angular speed. Instantaneous angular speed का फार्मूला आपने याद रखना है यहाँ पे बस जस्ट, और आपने किसका फार्मूला याद रखना है, ओमेगा का। क्लियर हो गया। नेक्स्ट देखते हैं। So to familiarize ourself with the notion, notation आना था इधर, ठीक है, of angular speed, let us compute omega for a clock, second, minute and hour hands. अच्छा, वो कहना है कि अगर हमने फेमिलराइज करना हो, ठीक है, इस चीज़ के लिए खुद को एंगुलर स्पीड के साथ, इसमें ओमेगा की एग्जांपल देख लेते हैं, सेकंड्स में, मिनट्स में, ओवर्स में, ठीक है। अब आप देखें ओमेगा सेकंड लिखा हुआ है यहाँ पे, फिर उसके बाद ओमेगा मिनट्स लिखा हुआ है, देन ओमेगा ओवर्स लिखा है, ठीक है। अब सेकंड के बारे में अगर देखें, टू पाई वन रेडियन जो था किसके इक्वल था, टू पाई के था। उसके बाद डिवाइडेड बाय सेकंड कितने होते हैं एक मिनट में, कितने सेकंड होते हैं, सिक्सटीन होते हैं, इसलिए इसको सिक्सटीन से डिवाइड किया, इन मतलब टू को सिक्सटी से डिवाइड किया, उसके बाद जो इसकी वैल्यू होती है पाई की उसके साथ उसको मल्टीप्लाई किया तो ये आंसर आ गया और zero point one zero five radian per second, ठीक है। उसके बाद मिनट में क्या आ जाता है कि सिक्सटी सेकंड सेम रहे और साथ में सिक्सटी मिनट भी डाल दी उन्होंने, तो इनको मल्टीप्लाई किया, जब सोल्व किया आपने ये कैलकुलेटर पर खुद कैलकुलेशन कर लेनी है, ठीक हो गया। तो ये आंसर आ गया one point seven five multiply ten की raise power minus three radian per second. Then अगर आपने ओमेगा ओवर में देखना है, फेमिलराइज करना है, तो कैसे होगा, सेम वैसे ही सारी वैल्यू टू पाई मतलब radian equals to two pi के होता है, ये वो वाली वैल्यू, तो सिक्सटी मल्टीप्लाई सिक्सटी वो सेम मतलब मिनट और सेकंड सेम रहेंगे, और साथ में क्या करेंगे कि ट्वेल्व ऐड कर देंगे ओवर्स, ट्वेल्व ओवर्स, ठीक है। तो जब इनको कैलकुलेट करेंगे तो ये इसकी आंसर आ जाएगा, इसकी ये वैल्यू हो जाएगी one point forty five multiply ten के raise power minus four radian per second, ठीक है।
ठीक है, यहाँ से इतना ज़्यादा ज़रूरी नहीं है, मतलब आपको समझाने वाली चीज़ थी जो मैंने बता दी है। यहाँ तक अगर आपको समझ ना आई हो तो then मुझे आप बताइएगा। Just as we define acceleration for linear motion, इसको हम जस्ट इसलिए डिफाइन कर रहे हैं कि लीनियर मोशन की एक्सेलरेशन के लिए। We also define acceleration for circular motion, हम इसको इसलिए भी डिफाइन करते हैं कि इसके लिए सर्कुलर मोशन की एक्सेलरेशन के लिए। अब सर्कुलर मोशन क्या कौन सी होती है आपको पता होगा, जो सर्कुलर फॉर्म में होती है, दायरे की शक्ल में, ठीक है। सर्कुलर से सीधी बात है सर्कल, ठीक है। उसके बाद omega is equal to omega two minus omega one, T two minus T one, मतलब टाइम टू में से माइनस टाइम वन कर दिया। एवरेज एंगुलर स्पीड का ये फार्मूला आपने याद रखना है, ठीक है। अगर आपने एवरेज एंगुलर स्पीड निकालनी तो ये फार्मूला आप पुट करेंगे। उसके बाद यहाँ से कुछ भी नहीं करने वाला, इस वजह से मैंने हाईलाइट नहीं किया। Differentiate with respect to time, बाकी आपने ये खुद अपनी ना कॉपी पे सोल्व कर लेना, यहाँ से कुछ करने वाला नहीं है। यहाँ से देखें जो ज़रूरी चीज़ें हैं, ठीक है। मेन जो पर्पज़ है आपका कंसेप्ट क्लियर हो, आपको ये पता चले कि कौन सा शॉर्ट क्वेश्चन है, कौन सा इसमें क्विज बन रहा है, because कि mid exam बहुत ज़्यादा क्लोज है, तो फिर भी मैं यहाँ ट्राई करती हूँ कि आपको ना बेस्ट दे सकूँ, ठीक है, एक एक वर्ड बता सकूँ थोड़े टाइम में। जैसे सिक्स वाला पॉइंट देख लेते हैं, compare the formula for constant linear and angular acceleration. वो कह रहे हैं कि कंपेयर करें, कंपेयर का क्या मतलब होता है, मुवाज़ना करना, फ़र्क करना। फार्मूलाज फॉर कांस्टेंट लीनियर में और एंगुलर एक्सेलरेशन, ये साइड पे एंगुलर और लीनियर फार्मूलाज उन्होंने इधर लिखे हुए हैं, ये देख ले लीनियर में कौन कौन से होते हैं, एंगुलर में कौन कौन से होते हैं। तो ये अपने फार्मूला याद रखने हैं। लीनियर में ये फार्मूला होता है v is equal to V naught plus A T, मतलब ये फार्मूले अपने अपनी कॉपी पे लिख के आपने इसको बस याद रख लेने हैं, ठीक है। उसके बाद why are they almost identical even if they describe two totally different physical situation? Answer, because they, because क्योंकि the mathematics is identical. कह रहे हैं कि why are the almost identical, वो कह रहे हैं कि ज़्यादातर ऐसा क्यों होता है कि जो आइडेंटिकल वैल्यूज़ होती हैं अगरचे वो डिस्क्राइब करती हों two totally different physical situation, different मुख्तलिफ अपनी फिजिकल सिचुएशन को डिस्क्राइब करती हों, ठीक है। तो वैसा क्यों होता है कि वो ज़्यादातर आइडेंटिकल होती हैं, ठीक है। तो वहाँ कह रहे हैं because the mathematics is identical, जो मैथमेटिक होता है वो आइडेंटिकल होता है। मे बी ये क्वेश्चन आ भी जैसे मैंने हाईलाइट कर दी है, मैं वी यू वालों का क्या पता होता है physics में जो मर्जी ऐड कर दें, मीटर से हर बुक में, और physics ऐप भी आपको पता है थोड़ी फार्मूलाज वाली। The angular speed of a car engine is increased from 1170 Revolution per minute R E V का मतलब रेवोल्यूशन पर मिनट टू अट्ठाईस सौ अस्सी मतलब टू थाउजेंड एट हंड्रेड एटीन ठीक है? Revolution per minute in twelve point six second. Find the average यहाँ पर उन्होंने हमें क्या दे दिया है? टाइम भी दे दिया हुआ है, ठीक है? और उन्होंने बोला हुआ है कि रेवोल्यूशन फाइंड करनी है अपने। Find the average angular acceleration in revolution per minutes के हाउ मैनी और दूसरा आपने क्या फाइंड करना है बी पॉइंट में? How many revolution does the engine make during this time और इस टाइम के दौरान कितनी रेवोल्यूशन कितने चक्कर कंप्लीट किए हैं एक इंजन ने, ठीक है? ये भी आपने फाइंड करना तो ये सोल्यूशन है इसका। This is a straight forward application of the formula in point five above तो ये फार्मूला है एवरेज एक्सेलरेशन के लिए मतलब इसको फाइंड करने के लिए फ़र्स्ट के लिए रेवोल्यूशन पर मिनट के लिए और साथ में इसको क्या how many revolution does the engine make during this time तो ये सेकंड वाला फार्मूला पुट किया साथ में मतलब इस फार्मूलाज में वैल्यूज़ पुट करेंगे तो क्या हो जाएगा? मतलब वैल्यूज़ देखें ना आपको दी हुई है, एक ग्यारह सौ सत्तर है, दूसरा अट्ठाईस सौ अस्सी, एक वैल्यू उसके बाद वो कह रहे हैं कि अपने दोनों का रेवोल्यूशन पर मिनट स्क्वायर फाइंड करना है। तो इस तरह से आप फ़र्स्ट वाले फार्मूले में वैल्यू पुट करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा सेकंड में करेंगे। ये आपने खुद ही करना कभी पेंसिल लेके, ये मैं आप इधर तो नहीं ना आपको करवाऊंगी, क्योंकि मेरा तो यही काम है कि मैं आपको बताऊं कि ये फार्मूला इसमें ऐसे वैल्यूज़ पुट करनी है तो आपका हो जाएगा। अच्छा एट वाला पॉइंट है wheel A of the radius R A is अच्छा यहाँ पे आपको ये नज़र आ रही है diagram A B C point बने हुए। ये टू सर्कल्स हैं मतलब टू बॉल्स लगा लें, एक का नाम उन्होंने आर ए रख दिया, दूसरे का आर सी रख दिया। सेंटर बी जो है इसको अटैच, इन दोनों को अटैच किया हुआ है, ठीक है। अब देख लेते हैं wheel A of radius R A is equal ten centimetre. जो ए वाला ऑप्शन है ना आर ए, उसका जो सेंटीमीटर है वो टेन सेंटी मतलब जो वैल्यूज़ है उसकी टेन सेंटीमीटर है। और इस couple by a chain B, जो कि बी के साथ कपल हुआ है, to wheel C of radius R C is equal to twenty five centimetre, और जो सी का रेडियस है वो है ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर। अगेन सुन लें कि जो ए हमारे पास है उसका रेडियस कितना है टेन सेंटीमीटर, और जो सी वाली हमारे पास बॉल है let's suppose उसका रेडियस हमारे पास ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर, ठीक है। अब क्या वो कह रहे हैं कि wheel A increase its angular speed from rest at a uniform rate of one point six radian per second square. यहाँ पे टू छोटा आना था तो उन्होंने बड़ा लगाया हुआ है। अब वो कह रहे हैं कि जो वी ए है इंक्रीज होगा, बढ़ेगा अपनी एंगुलर स्पीड के साथ from rest at a uniform rate of one point six. ज़ाहिर सी बात है अब ये दोनों अटैच हुए हैं, एक ही चेन के साथ जुड़े हुए हैं, तो जितना वो मूव करेगा उतना ही वो वो मूव करेगा ना सी वाला ऑप्शन, ठीक है। अब let's suppose कि आप जो हैं चलो छोड़िए, इतनी लंबी एग्जांपल पे नहीं जाते, इसी को देख लेते हैं अब। मतलब जितना इसने मूव करना उतना ही इसने मूव करना, बिकॉज कि ये इसका मोहताज है, दोनों एक दूसरे के मोहताज हैं, ठीक है। जितनी इसकी वेलोसिटी होगी उतनी ही इसकी वेलोसिटी होगी, ए की सी के साथ, सी की ए के साथ, ठीक हो गया। अच्छा, उसके बाद determine the time for wheel, हमारा काम क्या, हमने क्या मालूम करना है, determine the time for wheel C. C के लिए जो व्हील सी है उसके लिए हमने टाइम फाइंड करना है to reach a rotational speed of hundred revolution पर, जो कि हंड्रेड रेवोल्यूशन पर मिनट की स्पीड में हो, ठीक है। अब ये इसका सोल्यूशन है, ये मैंने क्यों हाईलाइट कर दी कि क्या पता ये आपको फाइंड करने के लिए आ जाए, ठीक है, और आप जो है इसको मिस कर दें तो क्या फ़ायदा। बस आपको फार्मूलाज पता होने चाहिए और आप इसमें वैल्यूज़ पुट करें, अपने लॉन्ग क्वेश्चन क्लियर करके डन करके पेपर आ जाए, ठीक है। अच्छा, obviously every part of the chain move with the same speed and so V A is equal to, वही बात हुई ना कि जो वी ए वो इक्वल्स टू वी सी के ही होगा, हेंस आर ये सारी वैल्यू भी इसके इक्वल ही होगी, मतलब ये सारा जो प्रोसीजर होगा एक दूसरे के इक्वल होगा। From the definition of acceleration, अगर एक्सेलरेशन की डेफिनेशन में देखा जाए तो ये सारा फार्मूला इस तरह से बन जाएगा, acceleration is equal to omega A minus zero divided by T. From this T is equal to T, यहाँ पे टाइम है, omega A divided by A जो है इसका एक्सेलरेशन है, ठीक है। इस तरह से ये आपने फार्मूला याद रखना है और आप वैल्यूज पुट करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा। टेन वाला पॉइंट है, now consider a particle going around a circle at constant speed. You might think that constant speed mean no acceleration, but this is wrong. It is changing its direction and accelerating. This is called centripetal acceleration, meaning acceleration directed toward the center of the circle. अब ये देखें, अगर आपको डेफिनेशन आती है सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन की या acceleration directed towards the center of the circle, then you will write a particle going around a circle at a constant speed. You might think that constant speed means no acceleration, but this is wrong. It is changing in its direction and accelerate. This is called centripetal acceleration. तो ये इसकी डेफिनेशन आपने याद रख लेनी, ठीक है। ये देखिए आपको सर्कल शो हो रहा है, सर्कल के शो मतलब सेंटर पे ये देखिए सी आपको शो हो रहा है, सी का मतलब क्या है, ये इसका सेंटर है, ठीक है। यहाँ पे कुछ रेडियस है और वेलोसिटीज़ हैं, नीचे देख लेते हैं। नोट डैट, ये देखिए यहाँ पे जो इन्होंने शो किया हुआ ना, ये शायद सेकंड वाले लेक्चर में पढ़ा था, स्टडी करवाया था मैंने आपको। यह कौन सा रूल है यहाँ पे, हेड टू टेल रूल है। देखें फोर्सेस यानी फैक्टर जो हैं एक दूसरे के साथ हेड टू टेल रूल बना रहे हैं। हेड टू टेल रूल के ज़रिए, हेड टू टेल मेथड के ज़रिए जो है एक दूसरे के साथ ऐड हुए हैं।
Note that the distance between between point P1 and P2 is del R is equal to V T. देख लें डिस्टेंस P1 और P2 के दरमियान कौन कौन सा है, डेल आर, ठीक है, इज इक्वल टू वी, यहाँ से वी और डेल टी टाइम में भी है। इसको चलो यहाँ से नहीं कुछ करने वाला, यहाँ से कुछ भी नहीं करने वाला। तो जो 11 वाला पॉइंट था इसमें जस्ट आपने डेफिनेशन याद करनी सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन की। अगर आपको यहाँ से लॉन्ग लगती है तो आपने क्या करना है, सिंपली गूगल पे जाके अच्छी सी डेफिनेशन आपने अपनी हैंड आउट में नोट कर लेनी है, तो ये आंसर आपका हो जाएगा, ठीक है। वेक्टर क्रॉस प्रोडक्ट क्या होते हैं? The vector cross product of two vector is defined. कोई भी टू वेक्टर्स हैं उनको हमने क्या करना है, ऐड करना है। देखें जैसे फोर्सेस ऐड करते हैं ना, फोर्सेस का भी तो हमने पढ़ा था ना हेड टू टेल रूल के ज़रिए, इसी तरह से हम क्या करते हैं वेक्टर्स को भी ऐड करते हैं। तो वेक्टर को ऐड कैसे करते हैं, इस तरीके से the vector cross product of two vector is defined as A multiply B is equal to A B sine theta N. N क्या है यहाँ पे, इज अ यूनिट वेक्टर, ये एक unit vector that is perpendicular to both A and B, और यहाँ पे जो कि परपेंडिकुलर होता है ए और बी दोनों के, बोथ का मतलब होता है दोनों। अब ये परपेंडिकुलर क्या तो सबको पता होगा, दो तरह की लाइंस होती है, परपेंडिकुलर और वर्टिकल, ठीक है, अमूदी और उफकी, ठीक है, इस तरह से। Apply this definition to unit, uh, vector in three dimension. अब ये डेफिनेशन अगर हम थ्री डायमेंशन के वेक्टर्स में यूज़ करें, मतलब I multiply J is equal to K, K multiply I is equal to J, J multiply K is equal to I. अगर ये थ्री हमारे पास वेक्टर है, अगर इसमें ये डेफिनेशन अगर हम पुट करें इस तरीके के लिहाज तो ये वेक्टर किस तरह से हो जाएंगे। Some key properties of the cross product, कुछ कीज़ हैं ये देखें इस तरह से होते हैं, इस मतलब इन फोर कीज़ के ज़रिए क्या करते हैं हम वेक्टर्स को ऐड करते हैं। A multiply B is equal to minus B multiply A हो जाता है, ठीक है। A multiply by A is equal to zero cross हो जाएगा, ठीक है। तो ये सारे वेक्टर आपने देख लेने। उसके बाद है the cross product is only definable in three dimension and has no meaning in second dimension. This is unlike the dot product which ha-, which has a meaning in any number of dimension. 14 वाले से भी कुछ नहीं था करने वाला, 30 वाले से बस अपनी ये 4 याद रखनी है, 4 पॉइंट याद रखने कि हाँ जी इस, इस तरीके से ना हम वैल्यूज़ ऐड कर सकते हैं, अ, वेक्टर्स की, ठीक है। और यहाँ से डेफिनेशन है सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन की, ये दो तीन फार्मूलाज अपने याद रखने हैं न्यूमेरिकल के लिए, ठीक है। और ये फार्मूलाज भी अपने याद रखने हैं, और यहाँ से जो मैंने समझाया आपको वो, ठीक है। तो ये था students आज का लेक्चर, होप्स आपको समझ आ गई होगी, बहुत एफर्ट के साथ मैंने बनाया।
तो अच्छे से इसको वॉच करें, वॉच करके अपने दूसरे स्टूडेंट्स फ्रेंड में भी शेयर करें, बिकॉज़ उनका भी फ़ायदा हो सकेगा इससे। और वीडियो को लाइक शेयर भी ज़रूर करें और अपने फीडबैक मुझे ज़रूर दीजिएगा कि आज आज का जो लेक्चर है आपको पसंद आया और मुझे क्या इम्प्रूव करना चाहिए इसमें। और और मैं जिस तरह मैंने इंग्लिश थ्री वन की आपके साथ हाईलाइट हैंड आउट शेयर की है और शॉर्ट क्वेश्चन, क्या मुझे वो भी फाइल्स बना के शेयर करनी चाहिए आपके साथ या नहीं, तो प्लीज़ मुझे कमेंट में बताइएगा, बिकॉज़ अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो मैं फिर ये एफर्ट करूँगी, अदरवाइज़ कोई फ़ायदा नहीं होता एफर्ट करने का। ठीक है, तो आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक शेयर भी कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा, अच्छे से तैयारी करें स्टूडेंट्स। अल्लाह हाफिज़, बेस्ट ऑफ लक।